नमस्कार मैं हिमानशू और आप देख रहे हैं टार्गेट विध हिमानशू अगर आप उत्तरप्रदेश के निवासी हैं बेसिक से चलबाग में सायक अध्यापके रूप में नौकरी करना चाहते हैं तो इस वीडियो को जरूर देखें अगर आप सीरियस कैंडिडेट हैं अ अगली रिक्रूट्मेंट में एक शूट उसे भी मिल जाए तो निश्चित रूप से आप इस वीडियो को देखेंगे तो निश्चित रूप से आप इस वीडियो को समझे और आप सभी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश में प्राथमिक में अगर कोई सहाय का ध्यापक बनता है तो उसकी योगिता बीड या वीटिसी होनी चाहिए यंसीटी की गाइडलाइन के बाद अब बीड अभिर्थी भी प्राथमिक विद्यालियों में सिक्षक के रू की भरती हुई है जिसमें सरकार ने समिशन दिया है मानी कोट में कि उनके पास एक क्यावन हजार से दिकपत रिक्त हैं जिसे कोट ने रिकार्ड में रखा है यानि कि जो बाते मैं आपको बता रहा हूं वो बिल्कुल सुप्रिम कोट में लिखी हुई है और रिकार्ड की क् रिक्रूट्मेंट आने वाले टाइम में होगा और एक बात और है कि उसमें सिक्षा में तो कोई मौका मिलेगा लेकिन ये एक अलग मैटर है ये तो क्लियर है कि क्यावन हजार पद है रिक्त और इनको इस पर भरती करनी है क्योंकि ये कोर्ट को तो गुमराह नहीं कर सकते तो उस तौरान जो अपने आपको बहतर शाबित कर लेगा दस लड़कों में एक लड़का सलेक्ट होगा ये समय लीजिए क्योंकि आप ही जानते हैं कि 51,000 पद है तो पांच लाग से उपर फार्म भी बनेंगे ठीक है अब मैं टीटी के बात की बात कर रहा हूं जिसे अभी इ जाहिर सी बात है संख्या बढ़ेगी ही उसमें आपको दस लड़के 12 लड़कों बीट करना है दस बारा पर एक का सलेक्शन होगा एक बटा बारा एक बटा चौदा या एक बटा दस का मतलब रेशियो लेकर चलना है आपको ये समय लीजिए यानिकि आपको बीट करना है इ आपको जरूर मौका मिलेगा सायक द्यापक बनने के लिए सबसे पहले आपको उसे चक पातरता पर चायानिकि TET पास करनी होती है अगर आपने CTET पास कर रखा है तो अच्छी बात है और आप UPTET पास करिए या CTET पास करिए कोई भी एक सायक द्यापक पर इच्छा आपको पास करना अनिवार है ठीक है इसके बाद आपको जब आप TET पास कर लेंगे तो उसके बाद आप साय का ध्यापक बरती पर इच्छा पास करेंगे उसके बाद मेरिट के अपका चैनों का आशा नहीं है कि दोनों पर इच्छाएं पास कर लेने भर से आपका सेलेक्शन हो जाए अभी हाली में 4,000,000,000 बरती ऐसे थे जो UPTT पास थे उसके बाद 79,000 साय का ध्यापक बरती पर इच्छा हुई और उसमें भी बड़ी संक्या में बरती पास हुए है ठीक है ओभी 79,000 का चैन हुआ है भी बड़ी संक्या में बरती बाहर ही है एक लाग 40,000 के आस पास बरती पास हुए थे तो आप समझ दीजेगा दो पर इच्छा है पास करेने का मतलब नौकरी मिलना नहीं उसमें भी बेस्ट जो है वही और बेस्ट कौन होगा जो अच्छे नम्बले कराएगा हालांकि चैन की आधार अगर आप देखेंगे तो इसकोल में तो वह 6 अंक जूड़ेगा, 60 का 10 परसेट, उसी प्रकार से इंटर्म ना लेजे 70 परसेट तो वह 7 तो यह चोटल मिलाकर 40 परसेट बनाएंगे आपका, आई स्कूल इंटर्स ना तक और BTC बीटीजी इट इनका और उसके बाद साय का द्यवग भरती परिछा में आपके जितने परसेट आ रहे हैं, उसका 60 परसेट, ठीक है ना, तो यह आपके टोटल 100 परसेट हो जा रहे हैं, इसमें क्या होता है, कि BTC जी इस कंडिजेट ने कर रखा है, उसका एडवांटेज है, क्योंकि BTC में अक्सा आपने देखा कि 90 परसेट लेकर आता है, आते है तो 90 परसेंट लेकर आने के बाद मतलब हो, अनकर 9 सीधे जुड़ी आता है, 10 परसेंट करेंगे तो, और BAD वाले 60 लेकर आते हैं, या 65 लेकर आते हैं, तो इनका 6 परसेट पांच उड़ता है, या तीन या धाई गुणांक आसपास पहले ही पीशे हो जा रहे हैं, तो मैं ये बार-बार बताता भी हूँ आपको कि जो BTC कर रखा है, उसके लिए बहुत बड़ा एडवांटेज है, बहुत आगे चल ला है, वर्तवान नियम के अनुसार, क्योंकि उसका पहले से भी High School Interest ना तक में ज्यादा होगा, क्योंकि BTC करने का मतलब ही क्या है, उसका merit ज्य पर हुए है, तो BTC वाले पहले साही बहुत ही, एडवांटेज में है, उनके लिए बहुत अच्छा मौका है, मेरे करने का मतलब है, ठीक है, और B8 वालों के लिए बहुत ज्यादा मेहनत करने की जरूवत है, उतना मेहनत करने की जरूवत है, जितना साथ आपने भी नहीं क लिए गड़ित मनविघ्ण में पर्यावरण यहां बहुत से कंडिडेट के लिए मनविघ्ण को बहुत सिर्य सती नहीं पढ़ाओ तो मनुविज्यान थोड़ा सा कटिन हो जाता कुछ लोगों के लिए उसमें नंबर कमाते हैं जैसे हिंदी आपने एक, दो, तीन, चार, पांस से स्टार्ट कर दी होगी अंग्री जी आपका पहले सा इंट्रेस्ट आओगा गड़ित आप फैमिलियर है इन सब्जेक्ट के पर इन यहां पर आपको जागा ध्यान देने की जरुवत है यह आपके लिए बिलकुल नए है मनुविज्यान तो साइंस का श्पुड़ेंट होगा तो उसके लिए बहुत कटिन हो जाएगा मनुविज्यान तो इसलिए आपको इन सारे सब्जेक्स पर फोकस करना है जो आपका पहले से बहुत वीक रहा है उसको आप सुधारने की जरुवत है इसमें आपको 150 संग की परिच्छा होती तिस तिस नंबर के सारे टीटी में आएंगे और जोब आप यह पास कर ले जाएंगे तो फिर आपको अगली परिच्छा देनी होगे सिच्छा चेयन परिच्छा ठी आगे बढ़ते हैं सिच्छक भरती परिच्छा में आगर हम बात करें जैसे आप टीटी पास कर लेंगे तो जायर सी बात है अगली एक्जाम पर आप फोकस करेंगे और अगला एक्जाम क्या है सिच्छक भरती परिच्छा अभी तक जिस प्रकार से होता आया है इसमें 40 नं आपको पूरा एकदम निचोड दिया जाएगा, आपका पूरा नॉलेज चेक कर लिया जाएगा, आप किसी चीज़ से भाग नहीं सकते हैं, आप से चेक भून लें तो आपका पास common sense, common knowledge वना चाहिए, हिंदी अंग्रजी संस्क्रित तीन होगा, ठीक है, क्योंकि आपको प्र प्रिच्छा होई थी उस सेट में काफी प्रश्न करेंट से आते हैं, तो करेंट अभी पढ़ने के जरूरत नहीं है, इस वीडियो में हम एक विज़क पर तुरा से चाचा करेंगे कि उसको इस प्रकार से तयार किया जाए, तब आप वह सारे सब्जेक्ट को तयार करना, अ और अगर आप BTC कंडिनेट हैं, तो भी आप 105-110 टर्गेट लेकर चलिए, आप अपने आपको मतलब दुविधा में मत रखिए, आप हमेशा अपने अपना बेस्ट देने का प्रयास करें, तो अब मेरे काने का मतलब है, आप BTC हैं तो आप यह मत सुचे कि मुझे 105 लाना है मुझे भी अधिक सदिक मार्क्स दे करना है, तो भी मेरे सलक्षन होगा, ठीक है, तो सूचना तकनीक हो गया, इंटरनेट हो गया, कंप्यूटर हो गया, यह सब भी है, यहां से भी आपके 5 नंबर के प्रशन हैंगे, और G1 कॉसल से इसे छड़की भूम का क्या है, इसमें भी आपके 10 अंग के प्रशन पूछे जाएंगे, रिजनिंग आपकी 5 नंग की रहेगी, ठीक है, यहां समानी ग्यान रहेगा, त्रगोदुफ में इतियाफ भूगोल और जो भी आपका मतलब basic questions है, वो cover कर लेते हैं, paper shutter, ठीक है, तो यह आप देख पा रहे हैं कि यह कितना मतलब subject है, बाकी competition exam में आपने देखा है, आप SSC का exam देते हैं, चार विशे पढ़के जाते हैं, आपने government exam, bank का exam देते हैं, चार विशे पांच विशे रहता है, लेकिन यहां पर आप देख पा रहे हैं, तो पुरा का पुरा एदम गठार बना दिया गया है subject का, इतनी ज़ गड़ित होने का मूल मंतर, एक मंतर इसमें हम देखेंगे, सबसे पहला हत्यार है आपका गड़ित, गड़ित को बनाए हत्यार आप, अगर आपको selection लेना है, तो मैंने अकसर देखा है, और यह मैं मतलब देखता हूँ, लड़कियों के अंदर ज़्यादा प्रोब्लम आती कुछ ऐसे भी लोग होते हैं, जो बहुत पहले से, मतलब पढ़ाई जिनके छूट चुकी होती है, गल्स के साथ अकसर ऐसा प्रब्लम होता है, कि उतनके सामने कंडिशन कुछ ऐसी है जाती है, गर की जम्दानिया जाती है, तो फिर पढ़ाई अपना नहीं कर बाती, तो फ कंडिशन का मैथ से, यह मैथ नहीं आता है, मैंने यह कई बार सुनाई, कई कंडिडेट से सुनाई, कि मैथ नहीं आता है, यह गल्ट है, आप अगर ऐसी धानड़ा लेकर परिछा मुछाएंगे, और आप पहले से ही, अगर यह सुच्छ के बैठे हैं तो फिर आप से में ल और अब math बहुत अच्छी condition में है ठीक है तो गड़ित को आप हथियार बनाएए भागिए मत गड़ित से उसको पढ़िए और परश्णों की प्रकृति क्या होते हैं जिसे आप यह परिछ्छा देने जा रहे हैं आप SSC लेवल का math तो यहां पूछेगा नहीं कठीन है बलकि आप आसान से सामान इस्तरत के प्रश्णिस में पूछे जाएंगे यह आप किसी भी सेट का टीटी उठा लेजिए और अभी शेक्षा बरती भी हुआ है उन्दोनों को देख लेजिए math बहुत टप नहीं रहता है आसान से कठीन ठीक है और सबसे बड़ी बात ह है कि math एक ऐसा subject जो 100% scoring होता है यानि कि अगर आप 20 नंबर देख रहे हैं तो 20 में 20 ला सकते हैं ठीक सीना ठोक कर आप कह सकते हैं कि मेरा 20 में 20 नंबर आ जाएगा ऐसा मैं इसलिए क्या रहा हूं क्योंकि बाकी subject में आप कितना भी तयार कर लें आप current कितना भी तयार कर लें आप GS कितना भी तयार कर लें लेकिन आप 100% score नहीं कर सकते हैं ठीक है और math एक ऐसा subject है जहां आपके concept अगर strong है आपने पढ़ रखे हैं आपने मेहनत किया है तो वहां पर आपके 100% माक्स आएंगे अगर आप 25 क्यूशन आ रहे हैं तो 25 में 25 आप 100% सही कर देंगे सटीक कर और वह आप उस दोरान जान भी जाएंगे क्योंकि आप हल करेंगे ना वहां पर याद नहीं करने वाली चीज़े समझने वाली चीज़े concept को apply करने वाली बात है तो math एक ऐसा subject है जहां आप बिलकुल confident के साथ appear हो सकते हैं और 100 में 100% ला सकते हैं और 20 नमबर का है तो 200 ला सक सब्सक्राइब कर देखेंगे math वगरा का तो वहां से आपको ज्यादा question मिलेंगे ना कि 10 का तो यह भी समझ लीजेगा आप आठमी से 10 अस्तर के math के सवाल रहते हैं बहुत easy रहते हैं एक एक कध्या पर आप focus करें math को समझने के लिए या math को सवालो करने के लिए एक बात आ मतलब आपका chapter पढ़ना है आपको उसको क्रम वाइच पढ़िए और उसका एक मतलब एक क्रम होना चाहिए एक serial से आप पढ़ेंगे नहीं जैसे मालेजी आपको संख्या पद्धती पढ़ाने पता नहीं है संख्या पद्धती के पढ़े बिना आप डिरेक्टी आ गए लग होता है वो क्रम से ही आप उसको पड़िए ठीक है यह नहीं कि एक को यह चैप्टर उठा लिया ये आपका भुगोलितियास नहीं है कोई भी अप ब्लार करम होता है तो अब ईससी आपको समझना है कि इसको करम से पढ़ना है ठीक है गडित एक मातर बीसा है जो प्रैक्टि से या मुझे मैं compound interest लगा रहा हूं तो मुझे इस चेप्टर से कम स्कम 20 को सानाज कर ले हैं और यह चीज आपको समिझना है कि गड़ित एक्मात रहसी भी से है जो प्रैक्टिस से आती है और जितना ज़्यदा प्रैक्टिस अपने आप करते जाएंगे आपकी speed बढ़ेगी आ अगर आप भुगो लितियाज को कर लिख रहे हैं तो वह आपका time नहीं बचाएगा लेकिन मैं ठीक है सब्जिक्ट है जो आपका time भी बचाएगा पहले आप क्यूस्टन को 60 से करेंगे तो 40 से करेंगे तो चालिस से करेंगे तो चालिस से करेंगा और यही चीज आपको अगर आपको प्रैक्टिस करना है ताकि आपकी स्पीड बढ़े अधिक प्रैक्टिस से सवालों को हल करने की गती बढ़ेगी जैसा मने लिखा है और शुरुगात में आप आसान प्रस्में को हल करें एक बात अब समझ लिजेगा अभी किछी ने कहा था कि कटिन को पहले कर आप जो भी चैप्टर उठाते हो जैसे प्रच्षत उठा रहे हो जैसे चक्र विद्धी उठा रहे हो जैसे लाभानी उठा रहे हो तो आप पहले आसान सवालों को करें जब आसान करते जाएंगे तो आपके अंदर कॉंट्टेम डेवलप होगा कि मुझे आ रहा है आप तो पर दिसक्रशन कर दे रहे हैं हमने आरे सग्रवाल की मैथ पढ़ी है ठीक है आरे सग्रवाल की गडित आ सकती है आप अगर इसको लगाना चाहिए लगाईए शिक्षक बड़ती की बात मैं कर रहा हूं आपको चाहिए हम लोगों ने यह किताब मैंने किया है और चुकि ए ये चाहिए रहा है आती है और राके स्यालधों की बीट्रार के तो यहां आपको सिक्षक बड़ती पर फोकस करना आज है तो आपके पास सिर्फ दो किताबे हूं नूसे को बढ़िया से लगाईए मनत कर्या प्रक्रिस करिए आपको क्यूस के लिए यहां पर आना ठीक है यह देखिए इसमें भी आपके बहुत टाप लेवर के क्यूशन आ जाएंगे जो आपके एक्जाम से एक्जाम और नहीं है ठीक आपके लिए लूशन प्रयाप्त है लूशन की प्रात्मिक अंगड़ित आती है वो बहुत अच्छी इताव है ठीक उसको आप जो क्यूशन इजी हैं सिर्फ उने ही करिए इजी क्यूशन ही आपका मतलब कॉंफिडेंस बढ़ाएंगे और आपको सिखाएंगे ठीक है जो भी कुछ सीखेंगे आप इजी क्यूशन से सिखेंगे तो बार बर आप टप क्यूशन के पीछे मत बागई है बहुत गलत अब लेक्सन हुआ है या मैं ना फरी पागया हुँ या मैं सफल हो गया हूँ ट्रिक कभी सफल आपको नहीं बना सकती उसके लिए आपको बहुत महनत करना पड़ता है दो यह ट्रिकी मैहत जहर होती है एक्सल्में यह कंसेप्ट कर दो आपको पक्रिक्स देतेता को लिए एक जैसे सवालób को एक साथ लगाएं, इससे आपका गौनसेट से बिलमुरी है कैशन को कहिं Skill को पकडनेंगी, कहां से कैसे बन रहा है वो चीज़ स्ट्रॉंग हो जाएगी, ठीक, इंपोर्टेंट कॉंसेट को आप नोट करते जाएए, पहले पढ़ें, फिर प्रैक्टिस अट करें, कुछ लोगों को मैंने देखा है, बार-बार, वो ये कहते हैं कि मैं ये प्रैक्टिस सेट कर रहा हूँ, कुछ यूटुबर्स आपको ये भी कराते हैं, वो डिरेक्टिस अट करा न लगता है, भाई, कुछ पढ़ाओगे, कुछ सिखाओगे, कि पहले प्रैक्टिस सेट कराओगे, प्रैक्टिस सेट कराने बैट गए, पता चला उसने कुछ पढ़ा नहीं है, चारचे क्विश्टन किया नहीं है, उसका तो कांट्फिडेंस खतम हो गया, फिर वो सुचेगा मुझे बसका है, नहीं मुझे आता नहीं है, तो कभी भी पहले प्रैक्टिस सेट पर मत जाएगेगा, प्रैक्टिस सेट लास्ट मुमेंट पर किया आता है, अपने आपको चेक करने के लिए, एड दे बिगनिंग, यू कन नॉट डू दिस, ठीक है, इस्टार्ट में यह आप इसको प्रैक्टिस सेट करने लग जाएगे, तो यह सबसे गलत तरीका होगा, आपका कांट्रिडेंस लूज हो जाएगा, आप तयारी अच्छे सेट नहीं कर पाऊगे, तो प्रैक्टिस सेट बिल्कुल ना करें, ठीक है, पहले सब कुछ पढ़ें बढ़ियां से, और जब पढ़ लेते हैं, और जब लास्ट टाइम रहेगा, एक्जाम के 10 दिन, 15 दिन, तो आप प्रैक्टिस सेट कर सकते हैं, अपनी स्पीड को गेन करने के लिए, चेक करने के लिए, ठीक है, तो फिलाल इस वीडियो में हमने मैथ पर बात कर ली, कि मैथ को आपका ऐसे स्ट्रॉंग कर सकते हैं, इस वीडियो को अधिक से दिक लोगों तक सेयर करिए, ताकि जो भी सिक्षक बर्ती के त्यारी करने वाले कंड़ियर्ट हैं, वो फाइदा ले सकें, जुड़े रहे हैं इस चैनल पर सिक्षक बर्ती से संबन दित, महतवपूर पॉइंट्स, महतवपूर जानकारी और जो भी इंपोर्टेंट चैप्टर्स हैं, वो भी इस चनल के मादम से कबल की जाएंगे, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वूडियो में, गुडबाई!